शाकिबल हसन के IPL 2020 से अपना नाम वापस ले जाने के बाद कोलकता नाइट राइडर्स के स्क्वाड में एक overseas खिलाड़े की कमी होगी है जिसके लिए वो जल से जल रिप्लेस्मेंट की तलाश कर रहे हैं और अगर आप मेरा opinion पूछो तो मेरे हिसाब से कोलकता नाइट राइ पेस हिटर उनको अपने टॉप पाँच में बहुत ज्यादा जरूरी है तो ऐसे ही पाँच खिलाडियों के बारे में हम बात करेंगे जो कि कोलकता नाइट राइडर्स में बतौर शाकिबल हसन की रेप्लेस्मेंट के तौर पर शामिल हो सकते हैं लेकिन उससे पहले if you are new here make अब देखते को मिलते रहें एंवर दॉप फॉर देले लेट्स बिगेन विडियो नमबर वन प्लेयर जो कि कोलकता नाइट राइडर्स में शाकिबल हसन को रिप्लेस करने के एक बड़े दावेदार हो सकते हैं इस श्री लंकास कैप्टेन दसुन शानका अब दसुन शानक को जब IPL 2023 के मिनी आउक्षन में किसी भी फ्रेंचाइजी ने अपनी टीम में शामिल नहीं किया था तब सारे फैंस काफी ज्यादा क्रिकेट फैंस हैरान हुए थे विकोज जिस तरीके की फॉर्म दसुन शानका ने पिछले कुछ समय में दिखाई है लेजर्शिप एबिल की जर्सी में खेलते हुए दिखाई दें बिकॉज दसुन शानका आपको अंडर प्रेशर बल्ले बाजी करके दे सकते हैं और गेंद बाजी भी करके दे सकते हैं साथी में श्रे सेयर के जाने के बाद जो लीडर्शिप का वैक्यूम थोड़ा सा खाली हुआ है उसको भी द दसुन शानका जैसे खिलाडी की दरकार नहीं है बट यू नेवर नो दसुन शानका की फॉर्म माइट जिस गेड हिम इन दि कोलकता नाइट राइडर्स सेकेंड प्लेयर हुम माइट रिप्लेश शाकिबल हसन इन कोलकता नाइट राइडर्स स्कॉर्ट इट ट्रैविस अब शाकिबल हसन की तरह ही ट्रैविस हैड भी लेफ्ट हैंड बल्ले बाजी करते हैं आल फिलाल में उनका फॉर्म काफी शानदार रहा है थोड़ी बहुत ओफ्स्पिन करके भी वो दे सकते हैं फिल्डर बहुत ही शानदार है ठीक ठाक एक्स्पिरियंस भी अब इस खिल लेफ्ट हैंडर बल्ले बाज हैं और कोलकता नाइट्राइडर की जो आप प्लिंग 11 देखो या जो उनका बल्ले बाजी भी भाग देखो उसमें अल्रेडी बहुत ज्यादा लेफ्ट हैंड की डॉमिनेंस है चाहें आप कप्तान नितिश नाणा की बात करो वेंगे टेश चाहियर की बात करो रिंकु सिंग की बात करो तो अल्रेडी धेर सारे लेफ्ट हैंडल इस टीम के पास हैं टीम थोड़े-थोड़े समय में सुनील नारायन को प्रमोट करने को भी देखती है ऐसे में क्या ट्रैविस हैड उस चोईस को पूरी तरीके से फुल्फिल करेंगे उस नीड को पूरा कर पाएंगे जो की कोलकता नाइट राइडर्स को इस समय दरकार है यह देखना के के यार के कैम को जरूर होगा लेकिन अगर आप शियर फॉर्म और पोटेंशल पे जाते हो तो इस समय ट्रैविस हैड माइड नॉट बैड आप्शन फॉर कोलकता चल रही है वर्ल्ड T20 की स्कॉर्ड में भी उनको जगा नहीं मिली थी और उसके बाद IPL 2023 के मिनी आउक्षन में भी वो अनसोल रह गयते बट उसके बाद उन्होंने थोड़ा बहुत अच्छा फॉर्म दिखाया है PSL में एकाच सेंचरी भी इस खिलाडी ने मारी थी तो थ अच्छा रिकॉर्ड नहीं है और स्विंग के सामने भी उनको दिक्कत आती है तो देखना होगा कोलकता नाइटर्स अगर ये डिसीजन ले सकती है एक प्योर बल्ले बास खास करके शुरियस अयर के जाने के बाद उनको जरूरत तो ही तो अगर वो जेसन रोई की इन कोलकता नाइटर्स इस डेरल मिचल फ्रॉम न्यूजिलेंड अब डेरल मिचल जैसे बल्ले बास पिछले साग राजिस्थान रोयल्स के साथ था और इस साल भी तकरीबन सभी लोग उम्मीद जता रहते कि डेरल मिचल को कोई ना कोई टीम तो अपने स्कौर्ड में शाम अगर आप रसल को थोड़ा बहुत सपोर्ट देने की महाँ पर कोशिश कर रहे हो इस पिनर्स पर भी वो अच्छे छक्ये लगा सकते हैं तॉड़ी बहुत गेंद बाजी करके भी वो आपको दे सकते हैं तो आपको दो स्किल्स मिलती है विच और अगर ऐसा होता है तो I don't think it will be a bad option. Last but not the least 5th player who can replace शाकिबर हसान in कौलकता नाइट राइडर्स स्क्वाड इस रैसी वेंडे डुसेन from South Africa अब रैसी वेंडे डुसेन यहाँ पर मेरी अपनी परसनल पीक हैं चुकि मुझे ये खिलाड़ी बहुत ज्यादा पसंद है और मेरा ऐसा मानना है कि अगर आप इनको टॉप ओडर में बल्ले बाजी करवाते हो तो एक तो ये गेम को अच्छा रीड करते हैं और जब ये सेट हो जाते हैं तो इस पिनर्स पर भी अच्छा खेलते हैं इनका स्ट्राइक रेट थोड़ा सा कम जरूर है इंदी इंटरने दुसेन ने खेल रखी हैं तो मेरे ख्याल में अगर ये टॉप ओडर में बल्ले बाजी करते हैं जहां पर आप टेज के साथ शुरुवात करोगे तो लंबे लंबे च्छके मारने की इस खिलाडी में काविलियत है एक्सपीरियंस भी इसके पास है अंडर प्रफॉर्म भी क कर सकते हैं तो आपको बैठाले रखोगे आपको जरुवत है एक अच्छे जॉइन करेंगे वह किस तरीके से आई-पियर में अकोमोडेट करेंगे कि आप लिटेंदास को उतना कॉन्फिदेंस है आपको कि आप लिटेंदास को सीधे प्लेइंग लेवन में डाल दोगे ये देखना KKR का काम है लेकिन अगर उनको ऐसा लगता है कि उनको एक पेस हिटर चाहिए जो कि मेरे हिसाथ है तो उनको चाहिए तो वो इन खिराडियों की तरफ देख सकते हैं और अगर उनको ओल राउंडर ही चाहिए दिन दसन शानका बाइट नॉट बी अबैट चॉइस और KKR लेकिन इस पूरी लिस्ट पर आथ का क्या ओपिनियन हैं मेक शूर तो राइट इस इन देख कमेंट सेक्शन डाल वेलो और आपके हिसाब से शाकेबल हसन का रिप्लेस्मेंट कौन होना चाहिए के क्यार में अपने ओपिनियन फड़ा फट से कॉमें लिकर के जरूर वीदियो